Hi hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं persononyourmind क्या करंटली फील कर रहे हैं वो आपके लिए, क्या है करंट फीलिंग्स एंड emotions जो पर्सन आपके माइंड में है उनके। आपका इस टाइम सिचुएशन चाहे जैसा भी चल रहा है, रीडिंग सबके लिए ओपन है। It's a collective reading, take what resonate and leave the rest. If you guys are new here so don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell. Personal bookings के लिए मेरे ईमेल या फिर Instagram पे आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मेंशन मिल जाएंगी, चेक कर लीजिएगा। सो अपने पर्सन पे फोकस करिए। Let's see, देखते हैं क्या है करंट फीलिंग्स एंड emotions आपके पर्सन के। याद रहे ये कलेक्टिव एंड जनरल प्रेडिक्शन है, सो किसी चीज़ को आपने ज़बरदस्ती अपने ऊपर फिक्स नहीं करना। ईजिली जितना रेजोनेट होगा well and good and fly the rest. Let's see, जान लेते हैं जो भी पर्सन आपके माइंड में है वो करंटली आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं। Persononyourmind, current feelings. First we have ego, vanity and pride. कहीं ना कहीं इस इंसान को महसूस हो रहा है कि जैसे ईगो इस इंसान ने आपको शो की थी वैसे ही अब आप भी इनको शो कर रहे हो। यस, आप अपने emotions को कंट्रोल कर रहे हो। This person feels, because कहीं ना कहीं I think, uh, ये पर्सन फील करते हैं कि इन्होंने आपके emotions को डेफिनेटली बिल्कुल भी सीरियस नहीं लिया या फिर आपकी वैल्यू नहीं की, तो उस वजह से आपने अपने आप को गार्ड अप कर लिया। आप अपने emotions को आप बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट कर रहे हो। यस, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस आपका या इनका स्टार साइन हो सकता है। एंड मुझे लग रहा है यहाँ पे कि ये जो भी पर्सन है, एनर्जीज आ रही हैं कि जैसे कि इंसान आपसे बात करना चाहते हैं, ये अपनी फील, फीलिंग्स कन्फेस करना चाहते हैं आपके सामने। वी हैव ट्विन फ्लेम्स, कहीं ना कहीं हो सकता है ये पर्सन और आपका ट्विन फ्लेम्स का कनेक्शन है। Yes, you guys are on a twin flame journey. We have nurture and compassion. Guys, ये जो भी पर्सन है ना, ये पर्सन फील करता है कि आप लोगों को लेकर ना अब ये पर्सन कंपैशन फील कर रहे हैं, अब आपके साथ आगे रिश्ता सीरियस बनाना चाहते हैं। बट इनको फील होता है कि आप लोग जो हो ना इस पर्सन के साथ आप अपनी फीलिंग्स को शेयर नहीं करना चाहते। लाइक आप अपने आप को गार्ड अप कर ले हो, अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हो, आपने अपने दिल को बंद कर दिया है इस पर्सन की तरफ, बिल्कुल भी आप अपने आप को ओपन अप करना नहीं चाहते। बस बट because आपने इस पर्सन को मुझे लग रहा है बहुत ज़्यादा प्यार किया है, आपने बहुत ज़्यादा नर्चर किया है इस इंसान को, आपने बहुत ज़्यादा इस पर्सन को लेकर अपने जेन्युइन केयर, जेन्युइन लव और जेन्युइन फीलिंग्स शो की हैं, बट इस इंसान ने वो नहीं की। So that's why they are feeling like कि अब आपने अपने आप को प्रोटेक्ट कर लिया है, because अब आप इस पर्सन को ईगो शो कर रहे हो और अब आपका सारा फोकस आपके खुद के ऊपर है। आप इनके ऊपर बिल्कुल भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहते। But with the ace of air, ये इंसान जो भी है वो अब आपके सामने डेफिनेटली कन्फेस करना चाहते हैं अपनी फीलिंग्स को, आपके सामने कुछ ना कुछ चीज़ों को क्लियर करना चाहते हैं। और अगर पास्ट में इन्होंने कुछ अपने emotions आपसे हाइड रखे थे या फिर अपने emotions आपको कन्फेस नहीं किए थे, आपको अपनी फीलिंग्स क्लियरली नहीं बताई थी, तो मुझे लग रहा है इस टाइम ये पर्सन अपनी फीलिंग्स को क्लियरली आपके सामने जो है वो डेफिनेटली आपको बताना चाह रहे हैं।
But for some of you यहाँ पे ट्विन फ्लेम का कनेक्शन है, इट मीन्स कि इस इंसान के अंदर जो है वो आपको लेकर एक कुछ ना कुछ फ्लेम है जो बर्न हो रही है और जो इस इंसान को अपने ऊपर कंट्रोल नहीं करने दे रही। दैट्स वाई ये इंसान अब आपके पास दोबारा से वापस आना चाहते हैं और दोबारा से आपको नर्चर करना चाहते हैं। लाइक अगर पास्ट में उन्होंने नर्चर नहीं भी किया तो राइट नाउ ऐसी फीलिंग्स दिख रही हैं कि ये इंसान अब आपको नर्चर करना चाहते हैं, आप खुद आपको कंपैशन शो करना चाहते हैं, they really wanna kiss you, they really wanna feel some kind of intimacy. अब ये पर्सन फील कर रहे हैं उन सारी चीज़ों को, पास्ट में इन्होंने बेशक नहीं किया यहाँ पे तो, बट इनको लगता है आपके अंदर काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट अब आ चुका है। लाइक अब आप फोकस अपने आप पे ऊपर हो, आप सेल्फ केयर कर रहे हो, सेल्फ ग्रूमिंग कर रहे हो, जिसकी वजह से अब आपके अंदर बहुत ज़्यादा प्राइड आ चुका है, आपका सारा फोकस खुद पे है। अब आप अपने आपको कहीं पे भी किसी ऐसे इंसान के साथ नहीं कनेक्ट करना चाहते जिस इंसान ने आपको इमोशनली हर्ट किया है या कोई आगे आके आपके आने वाले टाइम में भी आपको इमोशनली हर्ट कर सकता है। तो उस चीज़ के लिए आप अपने आप को इस टाइम गार्ड अप कर चुके हो, अपने emotions को आपने बंद कर लिया, क्लोज कर लिया है, ये ऐसा फील करते हैं। We have fulfilment and wishes, but still इस पर्सन की कहीं ना कहीं विशेज़ है अभी भी आपके साथ दोबारा से एक रोमांटिक कनेक्शन बनाने की, जिस विश को ये पर्सन फुलफिल करना चाहते हैं। We have facade and belief and we have ace of water. या ये एक न्यू रिलेशनशिप की बिगनिंग करना चाहते हैं आपके साथ, बट हो सकता है आप में से कुछ लोगों का यहाँ पे बिलीफ सिस्टम एक दूसरे से डिफरेंट है, यहाँ पर हो सकता है फॉर सम ऑफ यू यहाँ पे कुछ ना कुछ आपके बैकग्राउंड का डिफरेंस आ रहा था, जिसकी वजह से शायद हो सकता है ये इंसान चीज़ों को फेस नहीं कर पा रहे थे। मुझे लगता है यहाँ पे फॉर सम ऑफ यू ये इंसान ना अपने आप जिस वजह से इनको अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कर रहे थे, ये शायद उस इंटेंशन की वजह से आपको शायद फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे। एक मुझे ये चीज़ दिख रही है, लाइक फॉर एग्जांपल आपका और इनका कुछ ना कुछ बिलीफ सिस्टम, कुछ कल्चर, कास्ट का डिफरेंस था, ठीक है, और हो सकता है आपको इस चीज़ से इश्यूज़ नहीं थे बट इस इंसान को इश्यूज़ थे, दैट्स वाई ये चीज़ों को फेस नहीं कर पा रहे थे। और इस इंसान का एक बिलीफ सिस्टम अपना ही बना हुआ था कि लाइक इस पर्सन की अगर फैमिली खुद नहीं किसी कनेक्शन में जाना चाहती या फिर इनके अपने बिलीफ सिस्टम है लाइक ट्रेडिशंस का, कास्ट कल्चर का, ये उसे हट के नहीं किसी रिश्ते में जाना चाहते थे, बट आप मुझे लगता है जाना चाह रहे थे, बट राइट नाउ ऐसा लग रहा है ये इंसान अब जाना चाहते हैं और अब इनको लग रहा है अब आप इस रिश्ते में नहीं जाना चाहते। ये कुछ मुझे एनर्जीज दिख रही हैं, बट स्टिल इस पर्सन की विशेज़ हैं आप लोगों के साथ कनेक्शन को बनाने की, इस रिश्ते को बनाने की, जिसको ये फुलफिल करना चाहते हैं। But with ace of water ये काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं और साथ ही साथ मुझे लग रहा है इस पर्सन का स्टार साइन एरिस, लियो, सेगिटेरियस भी हो सकता है, बट यहाँ पे जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस और कैंसर, पाइसिस, स्कॉर्पियो की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग आ रही है। एसिस की एनर्जी है, इट मीन्स कि ये इंसान जो भी है वो न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, आपके साथ एक नए रिश्ते की बिगनिंग करना चाहते हैं, बट इस टाइम ये पर्सन इमोशनली आपके साथ कनेक्ट होना चाहते हैं और आपको अपने फीलिंग्स जो है वो क्लियर कन्फेस करना चाहते हैं।
स्ट्रॉम अनएक्सपेक्टेड, मुझे लगता है ये पर्सन अनएक्सपेक्टेडली जो है वो आप लोगों के साथ रिश्ता बनाएंगे, क्योंकि इनकी अपनी लाइफ में भी इस टाइम बहुत ज़्यादा बुरे तरीके से चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। इस, इस पर्सन की लाइफ में इस टाइम स्ट्रॉम चल रहा है, लाइक एक तरह से तूफ़ान आया हुआ है जहाँ पे बैक टू बैक ये इंसान जो है वो डिस्ट्रक्शन फेस देख रहे हैं। सेपरेशन लॉन्गिंग, आपका सेपरेशन चल रहा है बट ये इंसान जो है वो तड़प रहे हैं आप लोगों के करीब आने के लिए और दोबारा से इस रिश्ते को बनाने के लिए। फॉर सम ऑफ यू ये कनेक्शन हो सकता है सडनली क्विकली जो है आपका एंड हुआ है, आपका ब्रेकअप हो सकता है, एकदम से हो गया है। ये रिश्ता मुझे लगता है सडन अनएक्सपेक्टेडली अचानक से सरप्राइजली टूटा है। यस, और ये सरप्राइज़ जो है आप दोनों को ही कहीं ना कहीं बुरे तरीके से डैमेज किया है सरप्राइज़ ने। ऐसा नहीं मैं कहूँगी कि ये इंसान रिश्ता तोड़ के बहुत खुश है, नो, ये पर्सन भी आपके लिए तड़प रहे हैं, क्योंकि ये जो जुदाई है आपके दरमियान, जो सेपरेशन है, वो इस इंसान को जो है वो आपकी तरफ फील हो रही है। ये फील कर पा रहे हैं उस चीज़ को कि आप जब इनकी लाइफ में थे, आप जितना इनको नर्चर कर रहे थे, आप जितना इनकी लव कर रहे थे, इनकी केयर कर रहे थे, वो चीज़ें कहीं ना कहीं इस इंसान को अपनी लाइफ में महसूस हो रही हैं, जिसके लिए वो तड़प रहे हैं। वो उनको जुदाई जो है वो काफ़ी बुरे तरीके से हिट कर रही है। We have third eye clarity. अब ये इंसान जो है चीज़ों को क्लियरली देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, जो पास में आपके होते हुए नहीं समझ पा रहे थे। विद द थर्ड आई ये पर्सन अपनी इंट्यूशन को सुन रहा है बहुत ज़्यादा कि इस पर्सन की इंट्यूशन क्या कह रही हैं। एंड अगर कोई आपका टॉक्सिसिटी का कनेक्शन इनके साथ रहा है तो ये पर्सन उस टॉक्सिसिटी को बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहते हैं, उस पैटर्न को दोबारा रिपीट नहीं करना चाहते कि दोबारा कोई आपके कनेक्शन में जो है वो ट्रिगरिंग पॉइंट आए या फिर कोई टॉक्सिसिटी या नेगेटिविटी आए। अगर पास्ट में नेगेटिविटी रही है तो चीज़ों को आप क्लियर करके आपके साथ एक अच्छी इंटेंशन और अच्छी ये पर्सन फीलिंग्स के साथ आपके साथ कनेक्ट होना चाहते हैं, बिकॉज ये तड़प रहा है। और तड़प क्या होती है आपकी इस कनेक्शन के ख़त्म होने के बाद या ब्रेकअप के बाद इस इंसान को पता चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे ट्विन फ्लेम की एनर्जी है, इट मीन्स कि एक फ्लेम है आप दोनों के अंदर कहीं ना कहीं बर्न हो रही है आप दोनों की एग्जिस्टेंस जो एक दूसरे की लाइफ में नहीं है उसको लेकर। यस, सो ये पैटर्न जो भी टॉक्सिक रहे हैं आप दोनों के दरमियान उसको रिपीट नहीं करना चाहते और इसीलिए चीज़ों को क्लियर करना चाहते हैं। और मुझे लगता है आपको भी अपने थर्ड आई चक्रा को सुनने की ज़रूरत है कि आपकी गट फीलिंग्स क्या बोल रही हैं, आपके इंट्यूशन आपको क्या बता रही हैं इस पर्सन के रिगार्डिंग और ये सारी सिचुएशन जो इस टाइम आप दोनों के दरमियान चल रही है उससे रिगार्डिंग। यस, लेकिन ये आप पैटर्न रिपीट नहीं करना चाहते किसी भी तरह का कोई नेगेटिव या टॉक्सिक। लेट्स सी, जान लेते हैं क्या फील कर रहे हैं आपके पर्सन आपको लेकर। We have it's a ten of pentacles. ये इंसान जो भी आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं और मुझे लगता है इस पर्सन की फैमिली भी जो है वो शायद एग्री कर गई है इस रिश्ते के लिए। आपको फाइनेंशियली सिक्योरिटी देना चाहते हैं, अपनी फैमिली की एग्रीमेंट के साथ ये इंसान आपको ऑब्वियसली एक्सेप्ट करना चाहते हैं with the king of pentacles. Long term commitment ये इंसान देना चाहता है और मुझे लग रहा है ये इंसान आपको बहुत ही सिक्योर जो है वो एक कमिटमेंट देना चाहते हैं फैमिली की, और इस पर्सन की फैमिली भी एग्री है इस रिश्ते के लिए। अगर पास्ट में नहीं एग्री थी तो मुझे लग रहा है अब ये पर्सन की फैमिली एग्री कर गई है।
यस, एंड कहीं ना कहीं ये भी एनर्जी दिख रही है, ये जो भी पर्सन है ना, ये फील करते थे कि आप शायद अपने आप को इनसे डिस्कनेक्ट नहीं करोगे या आप अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं करोगे, लाइक अपने emotions एक्सप्रेस करना आप बंद नहीं करोगे। लेकिन जब आपने अपने emotions एक्सप्रेस करना बंद कर दिए हैं तो ये पर्सन जो है ना वो चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, ठीक है। उस चीज़ का सामना करना इस पर्सन के लिए बड़ा डिफ़िकल्ट हो रहा है। That's why वो चीज़ें अब बॉदर कर रही है। तो अब ये जल्दी से चाहते हैं कि चीज़ें जो हैं दोबारा से नॉर्मलाइज हो जाएं, क्योंकि ये आपका जो एक सेपरेशन चल रहा है ना, आपकी एक दूसरे से जुदाई जो है वो ये इंसान में जो महसूस कर रहे हैं ना, वो बड़ी तकलीफ़ हो रही है इनको। तो ये जुदा नहीं रहना चाहते क्योंकि ये इनको तरफ फील हो रही है, आपकी तरफ आना चाहता है ये person. We have seven of cups energy. Yes, इस पर्सन के विश कम ट्रू आप हो। This person really want talk to you, ये आपसे बात करना चाहते हैं क्योंकि आपको याद कर रहे हैं। Yes, we have it's a three of cups energy. Celebration चाहते हैं आपके साथ अपनी लाइफ की, because ये पर्सन को फील होता है कि जब तक इस पर्सन की विश पूरी नहीं हो जाएगी, with the three of cups आपकी लाइफ में वापस आके आपके साथ अपनी लाइफ को सेलिब्रेट करके जो ये खुशियाँ ढूंढ रहे हैं उन खुशियों को पाकर तब तक ये पर्सन जो है वो चैन से नहीं रह पाएंगे। सो ये Reconciliation करना चाहते हैं। आपका हो सकता है यहाँ पे एक अच्छा फ्रेंडशिप के साथ साथ रिलेशनशिप का कनेक्शन था, ठीक है, लव कनेक्शन और आपका फ्रेंडशिप का कनेक्शन था इस पर्सन के साथ, तो ये उस चीज़ों को भी बड़ा याद करते हैं। So with the king of pentacles and ten of pentacles, ये इंसान आपको मैरिज की कमिटमेंट देना चाहते हैं, शादी की कमिटमेंट देना चाहते हैं और एक सीरियस अपनी फ्लेक्सिबल एनर्जी के साथ आपकी तरफ आना चाहते हैं। लाइक जहाँ पे इस इंसान को बेंड होना पड़ेगा, फ्लेक्सिबिलिटी शो करनी पड़ेगी आपके सामने, लाइक अपनी गलती को एक्सेप्ट करना पड़ेगा या आपके सामने emotions अपने शो करने पड़ेंगे, तो ये पर्सन वो शो करेंगे आपको। Because with the seven of cups and three of cups ये पर्सन आपको चूज़ करना चाहते हैं। इनके जो भी ड्रीम्स हैं, इनके जो भी विशेज़ हैं आपको लेकर, वो उसको पूरा करना चाहते हैं ताकि इनकी ज़िंदगी में खुशियाँ आ सकें आप लोगों के साथ। सो ये पर्सन पास्ट का है आपसे, जो दोबारा से Reconciliation करने के लिए आपकी लाइफ में आ रहे हैं, क्योंकि इनके बहुत सारे सपने हैं जो उनको आपके साथ पूरा करना चाहते हैं। सो नंबर 3, 10, 1, 7 इंपॉर्टेंट दिख रहा है। 37, 31 कुछ लोगों की एज हो सकती है, 31 डेट ऑफ बर्थ भी हो सकती है। Cancer, Pisces, Scorpio and Taurus, Virgo, Capricorn की एनर्जी भी आ रही है। अदरवाइज जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस भी है। We have six of wands. ये इंसान आपको मैरिज का प्रपोजल देना चाहता है गाइस। ये पर्सन अचीवमेंट चाहते हैं और सक्सेस चाहते हैं इस रिश्ते में, because with the six of wands and with the three of cups मुझे लगता है किसी तरह से ये इंसान अपने, अपने और आपके जो कोई म्यूचुअल फ्रेंड हैं या फिर अपने फ्रेंड्स हैं उनके साथ मिल के कोई ना कोई फंक्शन अरेंज कर सकते हैं, कुछ ना कुछ इवेंट ऐसा ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जहाँ पे ये इंसान अपनी कोई सक्सेस के लिए या फिर कोई इनको अचीवमेंट मिली है उसकी सेलिब्रेशन भी करेंगे और साथ ही साथ आपको प्रपोजल देने के बारे में भी इस टाइम मुझे लगता है ये इंसान प्लान कर रहे हैं और वो चाहते भी हैं कि आपको प्रपोजल दें ताकि इनका आपके साथ भी एक अच्छा सक्सेसफुल कनेक्शन बन सके। यस, because यहाँ पे एम्परर की एनर्जी है, it means कि ये इंसान जो भी है वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं। They really want give you a security, क्योंकि इनको लगता है आपके साथ बहुत ही सेफेस्ट और एक स्टेबल रिश्ता जो है ये इंसान बना सकता है।
अथॉरिटेटिव है ये पर्सन, किसी हाई डेजिग्नेशन से हो सकते हैं या कोई हाई पोजीशन हो सकती है, गवर्नमेंट किसी सेक्टर से हो सकता है ये पर्सन, बट ये पर्सन बहुत रिस्पॉन्सिबल मुझे दिख रहे हैं। For some of you maybe यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन भी हो सकती है। कुछ लोग हो सकता है ऑलरेडी या तो फादर फिगर हैं या फिर ऑलरेडी मैरिड हैं, मुझे ये भी एनर्जी दिख रही है। बट स्टिल मुझे लगता है ये इंसान आप में भी इंटरेस्टेड है कुछ लोगों की साइड से। यस, अदरवाइज ऐसा कुछ भी नहीं है तो मुझे लग रहा है ये इंसान आपसे यूनियन करना चाहते हैं और आपके साथ एक होना चाहते हैं हर हाल में। यस, नंबर फोर भी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, थर्टी फोर भी कुछ लोगों की एज दिख रही है, थर्टी फोर, थर्टी सिक्स, कुछ लोग हो सकते हैं फोर्टी प्लस भी हो सकते हैं, बट फोर सिक्स भी लाइफ पाथ नंबर या डेट ऑफ बर्थ मुझे यहाँ पे दिख रहा है। एरिस की, एरिस लियो सेगिटेरियस है, बट एरिस की एनर्जी भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। Let's see more persononyourmind. But ये इंसान जो भी है वो आपको प्रपोजल देना चाहते हैं, इस रिश्ते की कमिटमेंट देना चाहते हैं, क्योंकि वो आपसे शादी करना चाहते हैं, अपनी लाइफ को सेलिब्रेट करना चाहते हैं। उनको लगता है इनकी ज़िंदगी में आपके होने से काफ़ी ज़्यादा खुशियाँ आएंगी। We have no you are loved. Yes Libra, ये पर्सन जो है इस टाइम समझ रहे हैं, इस चीज़ को जान चुके हैं कि आप जो हो ना इस पर्सन के लव को डिज़र्व करते हो। पास्ट में हो सकता है इनको नहीं फील हो रहा था कि आप इस पर्सन के लव को डिज़र्व करते हो, बट अभी फील कर रहे हैं। टेक अ ब्रीथ। यस, ये पर्सन जो है अब रिलैक्स होना चाहते हैं आपके साथ रिश्ता बना के, दुनिया की तरफ, ज़िंदगी की तरफ वापस इनको लगता है ये रिश्ता लेकर आ सकता है इनको। सो कैंसर भी स्टार साइन हो सकता है। We have Virgo, take inspired action. ये पर्सन ऐसा एक्शन लेना चाहता है जहाँ से आपको इंस्पायर कर सकें। तो मुझे लग रहा है आने वाले टाइम में डेफिनेटली ये बहुत ही ज़्यादा नॉर्मलाइज होके बहुत ही पीसफुली आपको इंस्पायर करेंगे और आपकी तरफ ऐसा एक्शन लेंगे ताकि रिश्ता दोबारा बन सके। फाइंड अ बैलेंस, बैलेंस करना चाहते हैं ये आपके साथ इस सारी सिचुएशन को विद द लिब्रा। या we have take a reality check. ये पर्सन रियलिटी को देखते हुए और रियलिटी को सामने रखते हुए ही आपकी तरफ एक्शन लेंगे और आपके साथ फाइनली कोई ना कोई चीज़ों को बैलेंस करने का सोल्यूशन देखेंगे और आपके साथ डिस्कस करेंगे कि इनको रिश्ते में जो है वो बैलेंस बनाना है और आपके साथ फेयरली जो है वो अब रिश्ते को लेकर चलना है, जो पास्ट में शायद ये पर्सन नहीं कर पाए। कैप्रिकॉन भी स्टार साइन हो सकता है, लिब्रा स्टार साइन यहाँ पे दिख रहा है, एंड विर्गो, कैंसर एंड या लिब्रा डबल टाइम रिपीट हुआ है यहाँ पे। यस, सो ये स्टार साइन है कुछ इंपॉर्टेंट आपके लिए। बट ये पर्सन रियलिटी को सामने रखते हुए आपको इंस्पायर करेंगे और बहुत ही नॉर्मली और बहुत ही पीसफुली जो है वो आपके सामने एक्शन लेंगे, बिकॉज ये पर्सन जान चुके हैं कि आपको इस पर्सन के लव की एक तो ज़रूरत भी है और दूसरा आप इस पर्सन का लव डिज़र्व करते हो। आप ऐसे इंसान हो कि जो आप दूसरे को लव दे रहे हो तो आप भी डिज़र्व करते हो वैसा ही प्यार, वैसी care. Yes, so this is your reading. I hope this will help you and resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। I will see you tomorrow. Bye.